आप लोगोंने पोई साग की सबजी कभी खाई है ये खाने में बहुत ही टेस्टी होता है बहुत हेल्दी भी जारकन और बिहार में लोग काफी से बनाते हैं सबसे पहले पत्ते को अलग कर लेना है इस तरीके से और आप साग की डंडी यों को हम इस तरीके से छील लेगे और छोटे-छोटे पीसे में कट कर लेंगे सबजी के लिए अब मसाला पीश लेते हैं मगज के बीश लहसुन और हरी मिर्श गोलकी और थोड़ा सा पानी डालके इसका एक पेस्ट बना लेंगे अब एक कड़ाय में तेल गरम करेंगे और डालेंगे मेथी के दाने और साबुत लाल मिर्च खुश्बू जैसे आने लगे इसमें साग की डंडिया को डाल लेंगे और शैलो फ्राइ कर लेंगे साथ में आलू को भी शैलो फ्राइ कर लेना है अब इसमें मगज वाला पेस डालेंगे और साथ में डालेंगे हल्दी और धनिये का पाउडर, लाल मिर्च पाउडर और नमक स्वाद अनुसार आप मगच की जगा पोस्तो दाना या फिर मूमफली के दाने भी ले सकते हैं इसे चलाते हुए मसालों को अच्छे से बून लेना है एक ज़रूरी बात पोई के पत्ते हमेशा दो ले फिर कट करें वरना ये बहुत लसलस हो जाता है लो फ्लेम पर चलाते हुए तीन से चार मिनट के लिए साग को कुप कर लेंगे अब इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे और गरम मसाला पाउडर एक बार अच्छे से चला ले और लो फ्लेम पर ढफकर आलू और डंडिया पकने तक हम कूप कर लेंगे कॉंटिटी की सारी डीटेल्स आपको नीचे डिस्किप्शन में मिल जाएगी साग रेडी हो गया है आप इसे डाल चावल या पराठे के साथ खाए बहुत जबरदस लगता है